नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। पंजाब विधानसभा चुनाव के लिए सभी दलों ने कमर कस ली है। भाजपा में शामिल होने वाले नेताओं की संख्या बढ़ रही है तो Aam Aadmi Party तमाम उन सर्वेक्षणों के परिणामों से खुश है जिसमें उसकी सरकार बनने के दावे किए जा रहे हैं, तो दूसरी ओर Congress ने चुनाव अभियान और घोषणा पत्र समितियों का गठन कर दिया है। इस बीच किसानों ने चुनाव लड़ने के लिए जो मोर्चा बनाया है उसकी गतिविधियां भी बढ़ गई हैं। भाजपा की बात करें तो मंगलवार को पूर्व Congress विधायक अरविंद खन्ना, पंथ रत्न जत्थेदार गुरचरण सिंह तोहड़ा मेमोरियल ट्रस्ट के अध्यक्ष कंवर सिंह तोहड़ा, शिरोमणि अकाली दल के नेता गुरदीप सिंह गोशा और अमृतसर के पूर्व पार्षद धर्मवीर सरीन पार्टी में शामिल हो गए। इस अवसर पर punjab chunav के सह प्रभारी और केंद्रीय मंत्री Hardeep Singh Puri और भाजपा महासचिव व पंजाब प्रभारी दुष्यंत गौतम भी उपस्थित थे। इस अवसर पर जब पत्रकारों ने पंजाब में प्रधानमंत्री की रैली के दौरान भीड़ नहीं जुटने के Congress के दावों पर सवाल किए तो केंद्रीय मंत्री और पार्टी के पंजाब मामलों के चुनाव प्रभारी gajendra singh shekhawat ने दावा किया कि प्रतिकूल मौसम के बावजूद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की फिरोजपुर रैली में जाने के लिए लोगों में इतना उत्साह था कि पंजाब के आसपास के चार राज्यों से करीब एक हजार अतिरिक्त बसें पार्टी को जुटानी पड़ी थीं।
पांच तारीख को एक नए इतिहास का सृजन, एक सुखद इतिहास का सृजन पंजाब की राजनीति में होने वाला था। राजनीतिक कार्यकर्ताओं ने पुलिस और प्रशासन और सरकार की मिलीभगत से जिस तरह से उन सब को रोका, न केवल कार्यकर्ताओं को आने से रोका अपितु प्रधानमंत्री जी को भी उस कार्यक्रम में जाने से रोका गया। माननीय प्रधानमंत्री जी जो आजादी का अमृत महोत्सव के तहत शहीदों को नमन करने के लिए मन में पवित्र भाव लेकर के हुसैनीवाला साहब जाने वाले थे, वहां जाने से भी उनसे रोका गया। हजारों करोड़ की जिन परियोजनाओं का शिलान्यास माननीय प्रधानमंत्री जी करने वाले थे, उस कार्यक्रम से भी पंजाब की जनता को मरहूम रखा गया। जैसा मैंने कहा कि एक नया इतिहास सृजित होने वाला था राजनीतिक क्षेत्र में। पंजाब में आज तक जितनी बड़ी संख्या में लोगों का एकत्रीकरण नहीं हुआ था, उससे बड़ी संख्या में एकत्रीकरण होने वाला था। उस दिन वो इतिहास तो सृजित नहीं हुआ, लेकिन भारत के लोकतांत्रिक इतिहास में एक काला अध्याय उस दिन जरूर लिखा गया कि देश के प्रधानमंत्री की सुरक्षा में सेंध लगाई गई। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का उत्साह उसके कारण से, उनका संकल्प जो है उसके कारण से इस घटना के कारण से कई कई गुना और बढ़ा है।
इस बीच Congress ने पंजाब विधानसभा चुनाव के मद्देनजर मंगलवार को चुनाव अभियान समिति और घोषणा पत्र समिति का गठन कर दिया। पार्टी के संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल की ओर से जारी बयान के मुताबिक Congress अध्यक्ष सोनिया गांधी ने दोनों समितियों के गठन के प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान कर दी है। पंजाब प्रदेश Congress कमेटी के पूर्व अध्यक्ष सुनील जाखड़ को पहले ही चुनाव अभियान समिति का प्रमुख बना दिया गया था और आज सांसद रवनीत सिंह बिट्टू को इस समिति का संयोजक बनाया गया। इसके साथ ही राज्य सरकार के मंत्री विजय इंदर सिंगला और कई अन्य वरिष्ठ नेताओं को चुनाव अभियान समिति में शामिल किया गया है। राज्यसभा सदस्य प्रताप सिंह बाजवा को घोषणा पत्र समिति का प्रमुख बनाया गया है। उनके साथ सांसद अमर सिंह को इस समिति के संयोजक और पंजाब के वित्त मंत्री मनप्रीत बादल को सह संयोजक की जिम्मेदारी सौंपी गई है। उप मुख्यमंत्री ओपी सोनी, Congress के राष्ट्रीय प्रवक्ता जयवीर शेरगिल और कई अन्य नेताओं को घोषणा पत्र समिति में शामिल किया गया है। उधर भारतीय किसान यूनियन एकता उग्राहा के नेता जोगिंदर सिंह उग्राहा ने कहा है कि उनका संगठन ना तो Balbir Singh Rajewal के नेतृत्व वाले Samyukt Samaj Morcha यानी SSM का समर्थन करेगा और न ही उसके सदस्य 14 फरवरी को पंजाब में होने वाले विधानसभा चुनाव में लड़ेंगे। हम आपको बता दें कि भारतीय किसान यूनियन एकता उग्राहा पंजाब के सबसे बड़े किसान संगठनों में से एक है। इस संगठन के कार्यकर्ताओं ने केंद्र के तीन कृषि कानूनों के खिलाफ चले आंदोलन के दौरान दिल्ली के टीकरी बॉर्डर पर डेरा डाला था। उग्राहा ने आगामी विधानसभा चुनाव में अपने संगठन का रुख स्पष्ट करते हुए कहा, हम ना तो चुनाव मैदान में उतरे किसान संगठन का समर्थन करेंगे और न ही चुनाव में हिस्सा लेंगे। उग्राहा ने मीडिया से बातचीत में कहा कि वह संयुक्त किसान मोर्चा द्वारा किसान संगठनों की लंबित मांगों जैसे न्यूनतम समर्थन मूल्य के लिए समिति गठित करने और राज्य में आगामी विधानसभा चुनाव में उतरने का फैसला करने वाले किसान संगठनों पर रुख तय करने के लिए 15 जनवरी को बुलाई गई बैठक में हिस्सा लेंगे। उल्लेखनीय है कि पंजाब में कई किसान संगठनों ने तीन कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन में हिस्सा लिया और पिछले महीने उन्होंने SSM नाम से राजनीतिक मोर्चा बनाया और आगामी पंजाब विधानसभा चुनाव में उतरने का फैसला किया। SSM नेता Balbir Singh Rajewal ने Aam Aadmi Party से गठबंधन करने की संभावना को खारिज करते हुए कहा है कि वे जल्द ही प्रत्याशियों के नामों की घोषणा करेंगे। SSM नेताओं ने किसान नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी से भी आगामी चुनाव साथ लड़ने को लेकर बातचीत शुरू कर दी है। गौरतलब है कि चढ़ूनी ने पिछले महीने संयुक्त संघर्ष पार्टी बनाने की घोषणा करते हुए कहा था कि उनकी पार्टी पंजाब में विधानसभा चुनाव लड़ेगी। हम आपको बता दें कि पंजाब में सभी 117 विधानसभा सीटों के लिए 14 फरवरी को मतदान होना है। मतगणना 10 मार्च को।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।